SUBSCRIBE करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सुस्वागतम दोस्तों। आज का ये वीडियो फिर से आप ही की डिमांड पर मैं बना रहा हूं, जो कि है mederma cream के बारे में। यह cream Mederma advance cream, Mederma advance plus cream तथा mederma cream के नाम से अवेलेबल है, जिसे विन मेडिकेयर फार्मास्यूटिकल कंपनी बेचती है। यह नेचुरल तथा सिंथेटिक दोनों ही प्रकार के इंग्रेडिएंट का एक कॉम्बिनेशन है और इसमें कई सारे इंग्रेडिएंट मिलाए जाते हैं, जिसमें जो प्रमुख इंग्रेडिएंट है उनमें एलेंटोइन, एलम केपा एक्सट्रैक्ट, पेंटेथेनोल जिसको हम विटामिन बी फाइव कहते हैं, लेसिटिन तथा सोडियम हाइलुरोनेट प्रमुख है। ये सभी इंग्रेडिएंट किस तरह से कार्य करते हैं, उससे पहले एक विशेष बात आपको ध्यान रखनी है कि इस क्रीम को सबसे बेस्ट रिजल्ट पाने के लिए इस क्रीम को किस तरह से लगाना चाहिए ये आपको पता होना चाहिए और इसके बारे में वीडियो में आगे बताऊंगा, इसलिए वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखें। अगर बात करें इस क्रीम में जो एलेंटोइन है यह क्या है, तो एलेंटोइन इस क्रीम में एक मॉइस्चराइजर एजेंट है जो एंटी एजिंग एजेंट की तरह भी कार्य करता है, जो स्किन की स्मूथनेस को बढ़ाता है। और इसमें जो एलम केपा एक्सट्रैक्ट है यह एक नेचुरल प्रोडक्ट है जो स्किन पर स्कार तथा केलोइड्स के अपीयरेंस को अच्छा करता है, उसके साइज को कम करता है। साथ ही जो पेंथेनोल जिसे विटामिन बी फाइव कहते हैं, यह स्किन पर पानी को रोकता है, जिससे कि स्किन ड्राई नहीं होती, स्किन मॉइस्चराइज रहती है और स्किन पर जो क्रैक होते हैं वो भी रिपेयर हो जाते हैं। इस क्रीम में जो लेसिथिन है ये स्किन को स्मूथ करने का कार्य करता है। साथ ही सोडियम हाइलुरोनेट एक प्रकार का मॉइस्चराइजिंग एजेंट है जो स्किन की ड्राइनेस को कम करता है, साथ ही स्किन पे जो पपड़ी उतर रही उसको कम करता है। इस तरह से ये और इसके साथ जो अन्य इंग्रेडिएंट है मिलकर स्किन को स्मूथनेस बनाने में और अच्छा अपीयरेंस करने के लिए कार्य करते हैं। अगर इस क्रीम के पैकेजिंग की और प्राइस की बात करें, क्या क्या पैकेजिंग में अवेलेबल है, कितने रुपए मिल जाती है, तो इसकी जो पैकेजिंग है वो पाँच ग्राम, दस ग्राम तथा बीस ग्राम की अलग अलग पैकेजिंग है और जिसकी प्राइस भी है पैकेजिंग के अकॉर्डिंग है। जो पाँच ग्राम की क्रीम है दो सौ पैंतालीस रुपये में, दस ग्राम की क्रीम चार सौ पचासी रुपये में तथा जो बीस ग्राम की क्रीम है आठ सौ पच्चीस रुपये की एम आर पी में आपको मिल जाती है। जो भी आपको डॉक्टर ने एडवाइस की है, जो आप लेना चाहते हैं उसे खरीद सकते हैं। साथ ही यह क्रीम एक ओ टी सी प्रोडक्ट है जिसे बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन आप डायरेक्ट मेडिकल स्टोर से या किसी ऑनलाइन फार्मेसी से खरीद सकते हैं। और यदि आप इसे इस एम आर पी से कम मूल्य में खरीदना चाहते हैं, डिस्काउंट के साथ खरीदना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पर क्लिक करके कोई भी क्रीम आप डिस्काउंट पर खरीद सकते हैं। अब इस क्रीम के यूजेज की बात करते हैं, किन किन बीमारियों में किस किस कंडीशन में इस क्रीम का प्रयोग लिया जाता है। जैसा कि आप सभी को पता है और इस क्रीम पे लिखा हुआ भी होता है, इस क्रीम का प्रयोग जो स्कार्स होते हैं उनको हटाने के लिए, जो कैलोइड्स होते हैं उनको हटाने के लिए किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को कील मुहासे होने के कारण, किसी प्रकार की सर्जरी होने के कारण, बर्न मतलब जल जाने के कारण, कोई कट लग जाने के कारण, एक्सीडेंट में कोई इंजरी हो गई हो या खेलते समय कोई स्पोर्ट्स इंजरी हुई हो, या किसी भी कारण से स्किन हट गई हो, उस पर टाँके लगे हो, या किसी महिला को डिलीवरी सी सेक्शन द्वारा हुई, मतलब सिजेरियन डिलीवरी हो, वो उनके बाद में व्यक्ति को सब घाव बढ़ जाने के बाद निशान रह जाते हैं, जिसे हम स्कार कहते हैं, और उन स्कार्स को ठीक करने के लिए इस क्रीम का प्रयोग लिया जाता है। साथ ही इस क्रीम का प्रयोग जो बड़े स्कार्स है उनकी साइज छोटा करने के लिए, उसका कलर नॉर्मल करने के लिए किया जाता है। स्कार की जो रेडनेस होती है, जो स्मूथनेस, जो टेक्सचर होता है, इसको अच्छा करने के लिए किया जाता है। साथ ही इस क्रीम का प्रयोग स्कार्स के अलावा स्किन की स्मूथनेस को बढ़ाने के लिए भी किया जाता है। ये इस क्रीम के यूज थे जिसके लिए आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। अगर बात करें इस क्रीम के साइड इफेक्ट की, हालांकि यह नेचुरल तथा सिंथेटिक प्रोडक्ट जो इंग्रेडिएंट है उनका कॉम्बिनेशन है, ज़्यादातर इसके साइड इफेक्ट नहीं देखे गए, फिर भी जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं उसके बारे में जान लेते हैं। कॉमनली जिस जगह पे इस क्रीम को लगाया जाता है वहाँ पे इसके साइड इफेक्ट देखने के लिए मिलते हैं, जैसे वहाँ पे इरिटेशन होना, बर्निंग, जलन होना, रेडनेस हो सकती है, दर्द हो सकता है, खुजली हो सकती है, साथ ही स्वेलिंग होने के साथ साथ थोड़ा पानी निकल सकता है। इस तरह से कुछ साइड इफेक्ट देखने के लिए मिल सकते हैं। ये या इसके अलावा कोई दूसरे अनवांटेड इफेक्ट मिले तो तुरंत ही अपने डॉक्टर से मिले, जिससे कि इस क्रीम को जो साइड इफेक्ट हुए उनको किसी दवा देकर ठीक किया जा सके। अब हम जान लेते हैं इस क्रीम को किस तरह से लगाना चाहिए, जो इसका मूल पार्ट है, क्योंकि अगर सही तरह से इस क्रीम को नहीं लगाते इसका अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता। साथ ही कितने दिनों तक इसको लगाना चाहिए। इस क्रीम को लगाने के लिए जो आपका अफेक्टेड एरिया है, जिस जगह पर आपको स्कार हो गए हैं, उसको अच्छी तरह से पानी से धो लें, उसको सुखा लें। उसके बाद जो स्कार है उसके सेंटर में क्रीम की थोड़ी सी मात्रा लेके लगाएं और धीरे धीरे उसको गोल गोल जो राउंड सर्किल शेप में घुमाते रहें और धीरे धीरे से स्कार के साइड में भी इसको घुमाएं। इस क्रीम को तब तक मसाज करते रहना है जब तक कि यह क्रीम स्किन द्वारा एब्जॉर्ब शोषित नहीं कर ली जाए, और यह क्रीम लगभग दो से तीन मिनट बाद में स्किन द्वारा एब्जॉर्ब कर ली जाती है। और जब इस क्रीम को आप लगाते हैं तो एक विशेष बात ध्यान रखें, यदि चेहरे पे लगा रहे तो इसको आंखों में जाने से बचाएं, साथ ही किसी प्रकार की कट स्किन पे लगा हुआ है तो वहाँ पे इसको नहीं जाने दें, यह कुछ नुकसान कर सकती है। यह क्रीम जब आप रेगुलर लगाते हैं इस तो स्कार्स ठीक होने लगते हैं, लेकिन यहाँ पे एक बात ध्यान रखें, जब आप स्कार पे इस क्रीम को लगातार लगाते हैं तो यदि आपको स्कार का कलर स्किन के कलर से लाइट होता हुआ दिखे तो उस समय इस क्रीम को स्कार के आसपास की स्किन पर भी लगा सकते हैं। यदि आपके चेहरे पर एकने के जो स्कार है उस पर लगा रहे तो पूरे चेहरे पर भी इसको लगा सकते हैं, लेकिन आंखों में नहीं जाने दें, जिससे कि क्या जो स्किन का कलर था स्कार का कलर सिमिलर हो जाए। इस क्रीम की एक बात है जो मुझे डिसअपॉइंट करती है, वह ये है कि यह क्रीम सिर्फ पिछले छः महीने के पुराने जो स्कार है उन्हीं को ठीक करती है। मतलब यदि किसी व्यक्ति को पिछले छः महीने में किसी प्रकार का ऑपरेशन हुआ है, कील मुहासों का निशान हो गया है, क्या कैलोइड्स हो गए, उनको ठीक करने के लिए इस क्रीम का प्रयोग लिया जा सकता है।
अगर इसके ड्यूरेशन की बात करें, कितने समय तक इसका प्रयोग लेना चाहिए, तो सामान्यतः छः हफ्ते से लगाकर दस हफ्ते में इसका प्रयोग करते तो अच्छा रिजल्ट मिल जाता है। और किसी को पुराना स्कार या बड़ा स्कार है तो उसको दस हफ्ते में अच्छा रिजल्ट मिलता है। और विन मेडिकेयर कहती है कि जो इसकी Mederma एडवांस क्रीम तथा एडवांस प्लस क्रीम है, उसके प्रयोग से जो भी स्कार है, कितने भी पुराने हैं, वो ठीक हो जाते हैं, वो इस कंपनी का कहना है। तो यह तरीका था इस क्रीम को किस तरह से लगाया जाता है और कितने समय तक लगाया जाता है जैसे कि आपको बेहतर रिजल्ट मिले। तो यहीं पे इस वीडियो को ख़त्म करता हूँ। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।